आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी है, फटाफट से बन जाती है, सभी को पसंद आती है। तो आइए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। अभी हमने एक किलो Kacche kele लिए थे, इन्हें उबाल लिया है, एक सीटी लगवा के छिलका इसका छील लिया है। अब करेंगे इसे कद्दूकस। तो कद्दूकस कर लिया हमने इसको। और हमने यहाँ डाला है एक बड़ा चम्मच लहसुन, हमने इसे बारीक बारीक काट लिया है। अब हम डालेंगे इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक, कद्दूकस करके लिया है हमने इसे। दो मीडियम साइज़ के प्याज थे, इसे हमने बारीक बारीक काट लिया है। चम्मच से नापेंगे तो ये चार चम्मच के करीब करीब है। अब हम डालेंगे इसमें हरी धनिया और डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे हमने एक छोटा चम्मच मिर्ची पाउडर लिया है, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच ज़ीरा पाउडर। इसमें डाल देंगे हम आमचूर एक चौथाई चम्मच, नमक आधा छोटा चम्मच, या आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। अब हम इन सबको आपस में अच्छे से मिला लेंगे और जैसे आटा होता है सेम वैसे ही एक टेक्सचर देंगे इसको हम। अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें डाल देंगे बेसन, लगभग एक चौथाई कप से थोड़ा सा ज़्यादा है ये। और इसमें डाल देंगे देसी घी। तो पहले हम बेसन को अच्छे से मिला लेंगे इसके साथ और फिर हम डालते हैं देसी घी। तो देखिए हम बेसन मिला लिया है और अब हम डालेंगे इसमें घी। घी को हल्का मेल्ट कर लिया था ताकि मिक्स करने में आसानी हो। इससे मॉइस्चर इसमें लॉक हो जाएगा और एक बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब इसकी हम छोटी-छोटी सी बॉल तैयार कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक छोटा सा साइज़ लिया है नींबू के साइज़ का और इसको राउंड राउंड कर लेंगे। तो ये हमारे कोफ्ते ऐसे तैयार हो जाएंगे सारे के सारे। और इस सारे बैटर का हम ऐसे ही कोफ्ते तैयार करेंगे। सेम साइज़, साइज़ का ध्यान रखिएगा थोड़ा सा, अगर आपको बड़े चाहिए तो वैसे कर सकते हैं। पकने पे ये थोड़ा सा साइज़ अपना चेंज करेंगे, थोड़े से बड़े हो जाएंगे। तेल अच्छा गर्म हो गया है, अब हम इसमें सारे कोफ्ते डाल देंगे। पहले हम फ्लेम को हाई पे रख के तेल को अच्छा गर्म करेंगे और जब कोफ्ते डाल देंगे तो उसे मीडियम पे कर देंगे ताकि कोफ्ते हमारे अच्छे तक अंदर तक पकें। तो देखिए हमने इसमें अच्छे से डाल दिए हैं कोफ्ते।
तो देखिए, इनमें हल्का हल्का रंग भी आने लगा है, हल्के सी गोल्डन ब्राउन भी होने लगे हैं। इन्हें थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते रहिए ताकि ये हर तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए। इन्हें प्रॉपर गोल्डन ब्राउन करना ज़रूरी है, नहीं तो जब ग्रेवी में इन्हें डालेंगे तो ये उसी में मेल्ट हो जाएंगे, मतलब घुल जाएंगे, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट रहेंगे और जैसे ही ग्रेवी इनके टच में आएगी ये उसमें घुल जाएंगे। तो इन्हें अच्छे से प्रॉपर तरीके से क्रिस्पी कर लीजिएगा। एक काट के दिखाते हैं हम आपको, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि ये अंदर से कैसे दिखेंगे। तो देखिए, हमने इसे काट दिया है बीच से और आप देख सकते हैं कि इसमें जालियां हैं अंदर, छेद छेद से बने हैं। यही ग्रेवी को अंदर अब्जॉर्ब करेंगे और एक बाहर गोल्डन कलर की अच्छी सी लेयर आ चुकी है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये हमारे कोफ्ते को मेल्ट होने से रोकेंगे। तो यहाँ कलर ग्रेवी की तैयारी, तो हमने उसी कढ़ैया में दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल लिया है, सरसों का तेल। अच्छे से गर्म होने पे हम डाल देंगे इसमें दो तेज़पत्ता, एक चौथाई चम्मच सौंफ, एक चौथाई चम्मच ज़ीरा और एक चौथाई चम्मच मेथी दाना। सौंफ और मेथी दाना से ग्रेवी की जो टेस्ट है वो और बढ़ जाएगा। तो इन्हें अच्छे से क्रैकल होने तक फ्राई करते हैं। जैसे हमारे मसाले कुक हो जाएं, हम डाल देंगे इसमें प्याज। हमने इसमें प्याज और लहसुन को पीस लिया है। दो मीडियम साइज़ के प्याज थे और लहसुन दस से बारह थे। इन्हें अच्छे से हमने पीस लिया है। दस से बारह उसके जवे थे, पूरी पूरी आड़ी नहीं थी। एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, या कम ज़्यादा अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च एक बड़ा चम्मच, गरम मसाला आधा छोटा चम्मच, आमचूर पाउडर एक चौथाई चम्मच और बेसन एक बड़ा चम्मच। तो प्याज हमारे हो चुके हैं और अब हम डाल देंगे इसमें यही मसाला। मसाले डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे ताकि अच्छा सा स्मूथ सा बैटर तैयार हो जाए। और इसे तब तक कुक करना है जब तक मसाले तेल ना छोड़ दें। ये कोफ्ते वाली सब्ज़ी है तो इसमें ऑयल ज़्यादा ही लगता है। मसाला हमारा भुन गया है और हम डाल देंगे इसमें टमाटर की प्योरी। हमने यहाँ दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे जिन्हें हमने पीस लिया है अदरक डाल के।
दो इंच की अदरक का टुकड़ा था, उसे हमने पीस लिया है इसके साथ। और अब इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। टमाटर डाला है तो नमक तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। हमने यहाँ एक बड़ा चम्मच लिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है प्रॉपर तरीके से। अब हम इसे ढक कर पकाएँगे क्योंकि सारी चीज़ ग्रेवी में है तो ये उछलेंगी। तो इसे एक बार अच्छे से और चला देते हैं, फिर इसको हम ढक देंगे। थोड़ी थोड़ी देर पे खोल खोल के चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं और अच्छे से हमें ग्रेवी पकी हुई तैयार मिल जाए। तो देखिए हल्का हल्का हमारे ग्रेवी ने ऑयल छोड़ दिया है। अब हम लगा ले रसा इसमें। तो हमने तीन बड़े कप पानी डाला है और जैसे ही पानी हमारा अच्छे से बॉईल होना शुरू हो जाएगा, हम इसमें अपने कोफ्ते डाल देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि ग्रेवी में सारे मसाले मिक्स हो जाएं और कोई लम्स ना रहे, क्योंकि इसमें बेसन पड़ा है तो चांसेस हो सकते हैं कि इसमें लम्स बन जाएं। तो इसे अच्छे से प्रॉपर तरीके से चला देंगे। तो देखिए तेल भी अच्छा से ऊपर ऊपर आने लगा है इसमें। और हम से थोड़ा साइड रोकते हैं कलछी को, तो आप देख सकते हैं कि इसमें बॉईल भी आना शुरू हो चुका है। ये देखिए इसमें बॉईल भी आ रहा है प्रॉपर तरीके से, अगर आप देख सकें तो। तो थोड़ा ऑयल बॉईल आने पे हम अपने कोफ्ते में डाल देंगे। तो देखिए बॉईल कितना अच्छे से आ गया है। अब हम करते हैं कोफ्ते इसमें डाल देते हैं और फिर पाँच मिनट के लिए इसे पकाएंगे। तो देखिए बनके तैयार है हमारे कोफ्ते। पाँच मिनट हो गए, सारे कोफ्ते अच्छे से ऊपर आ चुके हैं। हमने इन्हें सर्व कर दिया है। आप इसे चावल, रोटी, पराठे जिससे चाहे खा से खा सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my recipe. I hope you enjoy.